हेलो दोस्तों, Siita ki kahani में आपका स्वागत है। आज डॉक्टर शालू और डॉक्टर पूजा सबको इम्यूनिटी की सुई लगाने के लिए आई हुई हैं। अरे ये क्या डॉक्टर पूजा, आज हमें सबको सुई लगानी है और तुम्हें गाना गाने का शौक चढ़ा है। ये माइक क्यों लेकर आई हो तुम अपने साथ? <laughs> अरे ऐसी कोई बात नहीं है डॉक्टर शालू, मैं इस माइक में गाना नहीं गाने वाली हूँ। मैं इस माइक में सभी को आवाज़ लगाकर एक जगह पर इकट्ठा होने के लिए बोलूँगी और फिर सब लोग एक जगह इकट्ठा हो जाएंगे और हम उन्हें आसानी से सुई लगा देंगे। ये अच्छा आइडिया है, इससे हमें सबके घरों में जाकर सुई नहीं लगानी पड़ेगी। अरे वाह, तुमने तो कमाल ही कर दिया डॉक्टर पूजा। चलो अब जल्दी से अपने माइक से सबको बुलाओ, सबको सुई लगा देंगे। हेलो हेलो हेलो, गांव वालों सुनो, सभी लोग यहाँ पीपल के पेड़ के पास आ जाइए। आज सबको इम्यूनिटी की सुई लगने वाली है। सभी लोग आ जाइए, इम्यूनिटी की सुई लगाइए। हाय रे दैया, ये क्या सुन रही हूँ मैं, इम्यूनिटी की सुई लगने वाली है। अरे चलो मैं तो यहाँ से भाग जाती हूँ, मुझे नहीं लगवानी कोई सुई वुई। चलो जल्दी से यहाँ से खिसक जाती हूँ, कहीं मुझे ही पकड़कर सुई ना लगा दे। भागो भागो, जल्दी से भागती हूँ मैं। अरे दैया ये क्या, यहाँ पर तो डॉक्टर जी सबको सुई लगा रही हैं। चलो मैं भाग जाती हूँ। <laughs> और यहाँ सीता के घर में सब लोग अभी सो रहे हैं, तभी कुक्कू मुर्गा सबको जगाने लगता है। हाँ चलो दिन निकल आया, मैं उठ जाती हूँ। अच्छा है चिंटू अभी सो रहा है, चलो जाकर घर के काम निपटा लेती हूँ। कितनी अच्छी सुबह है आज। ला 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 ला। चलो सबके लिए चाय बना लेती हूँ। अरे माधुरी तो खेतों में घास खाने के लिए गई हुई है, अब मैं क्या करूँ, चाय कैसे बनाऊँ? चलो ऐसा करती हूँ, मैं माला के घर से दूध ले आती हूँ, फिर सबके उठने से पहले चाय बना दूंगी। चलो मैं जल्दी से जाती हूँ। और इस तरह से राधा दूध लेने के लिए चली जाती है। हाँ चलो मैं उठ जाती हूँ। सोनल, सोनल दीदी उठ जाओ। हले अब तक कोई नहीं जगा, मैं ही सबसे पहले जाग गई हूँ। और इधर बिंदिया टोमी को लेकर सीता के घर की तरफ आ रही होती है। चलो टोमी जल्दी चलो, सीता के घर जाते हैं। अरे बिंदिया आंटी, आप टोमी को भी साथ लेकर आई हैं। <laughs> मुझे दीजिए ना टोमी। हाँ हाँ क्यों नहीं, लो बेटा तुम टोमी के साथ खेल सकती हो। <laughs> जाओ टोमी जाओ, तुम स्वीटी के साथ खेल लो। जल्दी से दीजिए ना बिंदिया आंटी, टोमी तो बहुत ही ज़्यादा प्यारा है। <laughs> <laughs> आओ टोमी, मैं तुम्हें बिस्किट खिलाऊंगी, आ जाओ। <laughs> अरे हाँ, यह लो, जाओ टोमी, और देखो कोई शरारत नहीं करना, ठीक है ना? अरे वाह, अरे वाह, कितना प्यारा है टोमी। चलो चलो, मैं सोनल दीदी को जगाती हूँ, चलो हम सब मिलकर खेलेंगे। और इस तरह से स्वीटी टोमी को लेकर सोनल के पास चली जाती है। सोनल, सोनल उठ जाओ, देखो टोमी आया है, कितना प्यारा टोमी। हाँ, हाँ, क्या टोमी आया है? <laughs> मुझे भी। <laughs> जल्दी उठो सोनल, देखो ये तुम्हें बुला रहा है। <laughs> अरे हाँ हाँ, उठती हूँ। अरे वाह, कितना प्यारा है ये टोमी, लाओ तुम मुझे दो। आ जाओ टोमी, मेरे पास आओ। <laughs> देखो ये कैसे पूंछ हिला रहा है। <laughs> लाओ मुझे टोमी दे दो। हाँ चलो हम चिंटू को जगाते हैं, चिंटू भी टोमी के साथ खेलेगा। अरे ये क्या, दीदी अब तक सो रही हैं। <laughs> चलो मैं जाकर जगाती हूँ। दीदी, दीदी उठ जाइए, अरे दीदी उठ जाइए। अरे कितनी देर तक सोती हैं आप, देखो ना सुबह के सात बज गए हैं और आप अब तक सो रही हैं। हाँ, अरे बिंदिया, तुम इतनी सुबह सवेरे, सब ठीक तो है ना? अरे हाँ दीदी, वैसे तो सब कुछ ठीक है, पर ना एक प्रॉब्लम है। अरे क्या हुआ, तुम्हारी उस खड़ूस सास ने फिर से तुम्हारे साथ झगड़ा किया क्या? अरे ना दीदी, वो बात नहीं है, बात दरअसल कुछ और है। अरे क्या बात है बिंदिया, क्यों तुम पहेलियाँ बुझा रही हो? साफ साफ बताओ क्या हुआ है। अरे दीदी क्या बताऊं, मैं टोमी को घुमाने के लिए बाहर निकली थी तो मैंने देखा कि डॉक्टरनी शालू और डॉक्टरनी पूजा आई हैं और वो सभी औरतों को इम्यूनिटी की सुई लगाने वाले हैं। मैं तो डर के मारे आपके घर आ गई। अगर अपने घर जाती तो वो मुझे पकड़कर सुई लगा देती। मेरे घर के पास में ही खड़ी हुई हैं। अरे ये तो तुमने बहुत अच्छा किया, अब तुम यहीं पर आराम से बैठी रहो, ठीक है ना? और हाँ, हम बिल्कुल भी बाहर नहीं निकलेंगे। जैसे ही डॉक्टरनी जी आएंगी हम बच्चों को कह देंगे कि वो उन्हें बोल दे हम घर पर नहीं हैं। <laughs> तभी यहाँ पर डरी हुई सी राधा भी आ जाती है। चलो मैं जाकर जल्दी से दीदी को बताती हूँ। हे भगवान, ये डॉक्टरनी जी तो हमारे पीछे ही पड़ गई है दीदी। पता है सबको इम्यूनिटी की सुई लगा रही है और मुझे तो सुई से बड़ा डर लगता है। देखो मैं तो सुई नहीं लगवाने वाली हूँ, मैं तो जाकर बेड के नीचे छिप जाती हूँ। चलो चलो ये दूध यहाँ पर रख देती हूँ और जाकर बेड के नीचे घुस जाती हूँ, कहीं मुझे ही सुई ना लगा दे डॉक्टरनी जी। <laughs> अरे इतना डरने की कोई ज़रूरत नहीं है राधा, आओ हमारे पास बैठो।
अरे क्या हुआ है, सब लोग इतना डरे हुए से क्यों हैं? चलो मैं जाकर देखती हूँ। मम्मी मम्मी क्या हुआ है बताइए ना, राधा चाची बेड के नीचे क्यों छिप रही हैं? अरे बेटा स्वीटी, आज डॉक्टर ने जी सबको इम्यूनिटी की सुई लगाने आई हैं। देखो अगर वो घर पर आए तो उन्हें बोल देना कि हम घर पर नहीं हैं, ठीक है ना? अरे हाँ मम्मी, लेकिन उसके लिए आप हमें चॉकलेट देंगी, ठीक है ना? नहीं तो मैं डॉक्टर जी को बता दूंगी। <laughs> अरे देखो मम्मी और राधा चाची, बिंदिया आंटी सब लोग सुई से डर रहे हैं <laughs> और वो हमें चॉकलेट देंगे। <laughs> देखो कैसे सुई से डरते हैं ये भले लोग। और जब बच्चों की बाली आती है तो उन्हें पकड़ पकड़ कर सुई लगवा देते हैं। अपनी बाली में सबको कितना ज़्यादा डर लगता है। <laughs> सीता दीदी, मैं भी कुछ देर आपके घर में ही बैठ जाती हूँ, बाहर तो डॉक्टर ने जी सुई लगा रही है सबको। चलो डॉक्टर पूजा, तुम्हारा माइक वाला आइडिया तो फेल हो गया। चलो अब हम सीता के घर में जाकर सबको सुई लगाते हैं। अरे अरे रुकिए डॉक्टर जी, आप कहाँ अंदर आ रही हैं? हमारे घर पर तो कोई नहीं है, बस हम छोटे बच्चे हैं, इसलिए आप चले जाइए और कल आ जाना। अरे ये क्या, ये लोग भी घर पर नहीं हैं, फिर तो हमें कल ही आना होगा। अब तो हमें बहुत ज़्यादा परेशानी हो रही है, सब लोगों को पता चल गया है और सब लोग इधर उधर भाग गए हैं। लुको लुको डॉक्टरनी लुको, मम्मा घर के अंदर, सीता आंटी सब लोग घर के अंदर, विद्या आंटी आप सबको सुई लगाओ, सुई लगाओ, जोर से सुई लगाओ। सब लोग चिंटू को सुई लगवा दे, मैं भी सब तो सुई लगवाऊंगा लगवाऊंगा। चुप हो जाओ चिंटू, मम्मी हमें चॉकलेट देंगी। डॉक्टर जी को कुछ मत बताओ, चुप रहो। नहीं मैं बताऊंगा, सबको सुई लगवानी लगवानी। डॉक्टर जी सब तो सुई लगाओ, सब लोग घर के अंदर छिपते हैं छिपते हैं, सबको सुई लगवाओ डॉक्टर ने। <laughs> अरे वाह चिंटू, तुम तो बड़े ही समझदार हो। चलो डॉक्टर ने पूजा, हम सबको घर के अंदर ही पकड़कर सुई लगा देते हैं। <laughs> अरे ये क्या, डॉक्टरनी जी तो आ गई। हाँ हमने आपको देख लिया, आप लोगों को शर्म आनी चाहिए, इतने बड़े होकर सुई से डरते हो। चलो सब सुई लगवाओ। अरे ना ना डॉक्टरनी जी, मैं सुई से ना डरती, मैं तो सुई लगवाने के लिए ही सीता के घर आई थी। यह लीजिए, सबसे पहले आप मुझे ही सुई लगा दीजिए। अरे अब तो हमें भी सुई लगवानी होगी।
हाँ हाँ सबको सुई लगवानी है, ठीक है ना, कोई ड्रामा नहीं चलेगा। आ! अरे देखो तो इतने बड़े होकर कैसे चिल्ला रही है ये। चुप हो जाइए आप। चलो चलो तुम भी सुई लगवाओ सीता। कितने ड्रामेबाज हैं यहाँ के लोग। यह लो सुई लगवाओ। आ! सबको सुई लगता देखकर चिंटू बहुत खुश होता है। ये मजा आया, मजा आया। <laughs> अरे वाह, सबको सुई लगी, मुझे भी बहुत मजा आया। <laughs> वेरी गुड चिंटू, तुम तो बहुत समझदार हो। चलो डॉक्टर पूजा, अब हम बाकी लोगों को भी सुई लगा देते हैं। यहाँ पर तो सबको सुई लग गई है। चलो अभी हमें बहुत सारे लोगों को सुई लगानी है। अरे रुकिए डॉक्टरनी जी, अभी मैं राधा को पकड़ कर लाती हूँ, वो वहाँ बेड के नीचे छिपी हुई है। मैं इस राधा को भी सुई लगवाऊंगी। अच्छा, राधा बेड के नीचे छिपी हुई है, जल्दी से उसे पकड़ कर लाओ, उसे भी सुई लगेगी। <laughs> मम्मा तो सुई लगे दी। <laughs> मैं सुई नहीं लगवाऊंगी, मैं सुई नहीं लगवाऊंगी। अरे जब मैंने सुई लगवा ली तो तुम कैसे नहीं लगवाओगी? चलो चलो बाहर चलो। <laughs> यह लीजिए डॉक्टरनी जी, मैं राधा को पकड़ कर ले आई हूँ, अब इसे भी सुई लगा दो। नहीं नहीं, अरे बस करो राधा, देखो लग गई सुई। कहाँ इतना दर्द होता है सुई लगाने में। अब मैं इस झुमकी की बच्ची को नहीं छोड़ूंगी। कहाँ पर गई वो? तुमने मुझे सुई लगवाई ना, रुको अभी तुम्हें बताती हूँ। <laughs> चलो मैं भाग जाती हूँ। <laughs> रुको मैं अभी तुम्हें मजा चखाती हूँ झुमकी। और इस तरह से सब लोग राधा और झुमकी पर हंसने लगते हैं। दोस्तों आपको आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारी वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। जल्दी ही मिलते हैं अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।